नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे odishagovernment के द्वारा चलाई गई Mission Shakti Scooter Yojana के बारे में। ये योजना सॉर्ट ऑफ एक्सटेंशन है Mission Shakti Yojana की, जो कि odishagovernment ने 2001 में चलाई थी। तो आज हम सबसे पहले Mission Shakti Scooter Yojana को कवर करेंगे, फिर हम Mission Shakti Yojana को कवर करेंगे और हम इससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उन सारों को कवर करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment and ecology की तमाम Videos को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, odisha के मुख्यमंत्री naveenpatnaik जी ने अभी हाल ही में अप्रूव करी है Mission Shakti Scooter Yojana। इस योजना का एम है कि कोई भी बेनिफिशरी, अब यहाँ पे बेनिफिशरी कौन होगा, कौन इस योजना का बेनिफिट उठा पाएगा, वो हम आगे देखेंगे। तो जो भी बेनिफिशरी होंगे उनको अगर वो स्कूटर खरीदने के लिए लोन लेते हैं तो 1 लाख रुपए तक का लोन अगर वो लेंगे तो उस लोन के ऊपर जो इंटरेस्ट पड़ता है उनको इंटरेस्ट में सबवेंशन, यानी कि सबवेंशन का मतलब होता है सब्सिडी, तो उन लोगों को उस लोन के जो इंटरेस्ट होगा उस पर सब्सिडीज़ जो हैं वो मिलेंगी। ये इस स्कीम का एम है। इससे क्या होगा, जो स्कूटर का परचेज़ है, मतलब ये स्कूटर खरीदना जो है वो इनेबल किया जाएगा कुछ बेनिफिशरीज़ को। अभी जो इनिशिएटिव है ये अफोर्डेबल एक्सेस देता है टू व्हीलर्स को। स्कूटर मतलब टू व्हीलर, तो टू व्हीलर्स के लिए ये अफोर्डेबल एक्सेस देता है किसको, बेनिफिशरीज़ को। अब सवाल है कि यहाँ पे बेनिफिशरी कौन होगा, यानी किसको इस स्कीम का लाभ मिलेगा। तो Mission Shakti फेडरेशन के जो लीडर्स हैं और इसके साथ साथ C S S community support staff जो है उन सारों को इस स्कीम के तहत जोड़ा गया है। ये इस स्कीम के बेनिफिशरीज़ हैं। तो Mission Shakti फेडरेशन लीडर और सी एस एस यानी कम्युनिटी सपोर्ट स्टाफ, इनमें से अगर कोई व्यक्ति टू व्हीलर खरीदने के लिए, स्कूटर खरीदने के लिए लोन लेता है तो उसको 1 लाख तक का अगर वो लोन लेगा तो उसके जो इंटरेस्ट होगा उसके ऊपर उनको सबवेंशन यानी सब्सिडीज़ जो हैं वो मिलेंगी। ये एम्पावर करेगा उन लोगों को ताकि उनकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो अच्छे से उसको फुलफ़िल कर पाएँ, काफ़ी एफिशिएंटली फुलफ़िल कर पाएँ और इससे उनकी जो इफ़ेक्टिवनेस होगी वो भी इंक्रीज होगी, जिसकी वजह से वो ज़्यादा जो कम्युनिटी में ज़्यादा आउटरीच जो है उनकी वो बढ़ सकती है, आउटरीच एक्सटेंड हो सकती है विद इन कम्युनिटी। ये स्कीम जो है ये एक्सपेक्टेड है कि ये 75,000 कम्युनिटी सपोर्ट स्टाफ मेंबर जो होंगे S H Gs, self help groups के, उन्हें बेनिफिट करेगा सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के 75,000 कम्युनिटी को। इसके साथ साथ जो 1,25,000 से ज़्यादा फेडरेशन लीडर्स हैं जो कि एसोसिएटेड हैं, जुड़े हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के साथ, उनको भी ये काफ़ी बेनिफिट पहुंचाने वाला है। अगले 5 साल के लिए odisha की स्टेट गवर्नमेंट ने इस स्कीम के लिए पाँच सौ अट्ठाईस दशमलव 5-5 करोड़ का बजट एलोकेट कर दिया है ताकि ये जो मिशन शक्ति स्कूटर स्कीम है इसको इम्प्लीमेंट किया जा सके और इसकी जो एक्सटेंसिव रीच है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका बेनिफिट मिल सके, ये जो रीच है इसको इंश्योर किया जा सके। ये इनिशिएटिव एम्पावर करेगा बहुत ज़्यादा large number of community support staff, जो हमने बताया सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो हैं, और इसके साथ साथ ईसी यानी एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर्स को पूरे के पूरे odisha स्टेट में। अब देखिए, ये मैंने बताया कि सॉर्ट ऑफ एक्सटेंशन है मिशन शक्ति योजना की। मिशन शक्ति योजना क्या है? 8 मार्च 2001 को odisha के मुख्यमंत्री naveenpatnaik जी ने मिशन शक्ति इनिशिएटिव को शुरू किया था। ये एक स्टेट स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम है जिसका एम है कि odisha में जो महिलाएं हैं, जो वुमेन्स हैं, उनको एम्पावर किया जाए through self help group approach. तो सेल्फ हेल्प ग्रुप की अप्रोच की मदद लेके जो odisha की महिलाएं हैं उन्हें एम्पावर करना मिशन शक्ति इनिशिएटिव का एम है। ये एक स्टेट स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम है। odisha के मुख्यमंत्री naveenpatnaik जी ने चलाया था। कब चलाया था? 8 मार्च 2001 को। ये प्रोग्राम एम्फेसाइज करता है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स का जो क्रिटिकल रोल है और जो फेडरेशंस हैं उनका क्रिटिकल रोल है किसमें, सोशल सिक्योरिटी को डिलीवर करने में, इसके साथ साथ कुछ जो सोशल एक्शंस होते हैं उनको ड्राइव करने में, कुछ स्पेसिफिक एरियाज़ में, जैसे कि हेल्थ हो गया, न्यूट्रिशन हो गई, सैनिटेशन हो गई, जेंडर हो गया और इस प्रकार के जो भी बाकी एरियाज़ आते हैं वहाँ पे सोशल सिक्योरिटी और सोशल एक्शन ये प्रोवाइड करने में काफ़ी क्रिटिकल रोल प्ले करते हैं हमारे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स और जो इस प्रकार के फेडरेशंस के लीडर्स हैं या फेडरेशंस के मेंबर्स हैं जो इनके साथ जुड़े हैं। इस मॉडल के तहत मिशन शक्ति का एम है कि जो odisha की महिलाएं हैं उन्हें एलिवेट किया जा सके, उनको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जा सके ताकि वो भी पैसा कमाएं, अपना काम करें, नौकरियां करें, पैसा कमाएं और पैसा कमाएंगे तो इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस उन्हें मिलेगी और उससे क्या होगा, कलेक्टिव ग्रोथ को ये फोस्टर करेगा। कलेक्टिव ग्रोथ जो है वो इसको बढ़ावा देगा। कलेक्टिव ग्रोथ मतलब वहाँ पे महिला पुरुष, हर जाति के, हर धर्म के, हर जेंडर के, है ना, कोई किसी प्रकार की वहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी on the basis of gender. तो कई बार ऐसा ऐसा होता है ना कि महिलाएं जो हैं वो बेचारी पीछे रह जाती हैं, उनको सिर्फ घरों तक सीमित रखा जाता है, किचन तक सीमित रखा जाता है, बच्चे पैदा करने तक सीमित रखा जाता है। तो ऐसा नहीं होगा। किस प्रकार से महिलाओं को, वुमेंस को एम्पावर किया जाए, इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस की तरफ उनको लिया जाए और एक कलेक्टिव ग्रोथ जो है वो स्टेट में दिखाई जाए, जहाँ पे महिला पुरुष सारे बराबरी का काम करेंगे, सारे पैसा कमाएंगे और इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस जो है महिलाओं को वो मिलेगी। ये एक मेन एम है odishagovernment के द्वारा चलाई गई योजना मिशन शक्ति योजना का। तो ये था इस लेक्चर का एनालिसिस। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर आपको कोई भी कमी लगे यार तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं काफ़ी सालों से इस चैनल के ऊपर काम कर रहा हूँ। मैंने 600 प्लस वीडियोज़ इस समय तक मैं बना चुका हूँ, लेकिन अभी तक भी मुझे कोई अच्छा रिस्पॉन्स जो है वो नहीं मिल रहा है। अब मुझे समझ नहीं आता है कि मेरी पढ़ाने में कोई गलती है, मैं टॉपिक गलत चूज़ करता हूँ कि क्या है, क्योंकि मैंने ये चैनल शुरू किया था generalknowledge के लिए, मगर मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं जितनी हार्डवर्क करता हूँ, जितनी मेहनत करता हूँ, उतना सपोर्ट, उतनी रीच जो है मेरी वो नहीं बन पाती है। तो अगर आप में से अगर किसी भी व्यक्ति को लगता है कि मेरी क्या कमी है, जिस कैसे मैं अपने आप को इम्प्रूव कर सकता हूँ, तो आपके जो वैल्यूएबल सजेशंस हैं वो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और जो भी मेरी कमियाँ हैं उनको भी आप ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो भी आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको क्या अच्छा लगा, तो ताकि उससे मेरे को और ज़्यादा मोटिवेशन मिले और फिर और ज़्यादा मैं मेहनत करूँ, हार्ड वर्क करूँ और अच्छा अच्छा कंटेंट आपको लेकर आऊँ। अदरवाइज़ फिर अगर ऐसा ही होता रहा तो महीने डेढ़ महीने के बाद फिर मैं मुझे छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ये just a wastage of time मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि ना तो ज़्यादा लोगों तक रीच पहुँच रही है इसकी और ना ही मतलब you know ऐसा मतलब जो अचीव करना होता है, हर एक व्यक्ति सोचता है कि ठीक है यूट्यूब चैनल से थोड़ा बहुत मतलब है ना अर्निंग या जो भी है, मतलब सब्सक्राइबर्स अच्छे हों या वॉच टाइम अच्छा हो, ज़्यादा लोग देखें, पसंद करें, तो वो सब जब एम जो है वही अगर पूरा नहीं हो पा रहा है तो फिर इसको कंटिन्यू करना मतलब मुझे लगता है वेस्टेज ऑफ टाइम ही होगा। तो इसलिए आपके वैल्यूएबल सजेशंस का मैं इंतज़ार करूँगा कमेंट बॉक्स में। और अगर आपको gk मेरी Videos पसंद आई हो, मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much for watching.